दोस्तों, काफ़ी पीएफ मेंबर्स ऐसे हैं जो आवश्यकता पड़ने पर अपने पीएफ अकाउंट से कई बार एडवांस पैसा निकाल चुके होते हैं, लेकिन उनको याद नहीं होता है कि उन्होंने कब कितना पैसा निकाला है। या फिर ऐसा भी हो सकता है कि आपने पीएफ का पूरा पैसा निकालने के लिए फॉर्म उन्नीस सी भर रखा है और आपके पीएफ खाता से पैसा आपके बैंक खाते में आ गया हो, लेकिन किसी कारणवश आपको पता नहीं चल पाया कि कितना पैसा आपके बैंक खाते में आया है। अब ऐसे में जाहिर सी बात है कि आप जानना चाहेंगे कि आपके बैंक खाता में पीएफ की तरफ से कितना पैसा आया और कब आया। तो दोस्तों, ये वीडियो देखने के बाद आप खुद अपने मोबाइल से पता कर सकते हैं कि आपके पीएफ खाते से कब और कितना पैसा आपके बैंक खाते में आया है। साथ में आप ये भी जान पाएंगे कि अगर आपने अपने किसी पुराने पीएफ खाता का पैसा नए पीएफ खाते में ट्रांसफ़र किया है तो कितना पैसा ट्रांसफ़र हुआ है। ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो एक लाइक करना और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। अब चलिए जानकारी शुरू करते हैं।
सबसे पहले आप अपने मोबाइल फ़ोन में क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेंगे, फिर गूगल सर्च बॉक्स पर क्लिक करेंगे और सर्च बॉक्स में EPF Passbook लिखकर सर्च कर लेंगे। अब सर्च रिजल्ट में आप ईपीएफओ की इस वेबसाइट लिंक पर क्लिक कर लेंगे। इस वेबसाइट के ओपन होने के बाद आपको कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिलेगा। इसमें आप यहाँ पर अपना यूएन नंबर लिखेंगे, यहाँ पर पासवर्ड लिखेंगे और ये कैप्चा कोड यहाँ लिखने के बाद साइन इन पर क्लिक कर लेंगे। अब आपके पीएफ खाता में लिंक्ड मोबाइल नंबर पर ओटीपी आएगा, वो ओटीपी आप यहाँ पर लिख लेंगे और वेरीफाई पर क्लिक कर लेंगे। अब आप ईपीएफओ के पासबुक पोर्टल पर लॉगिन हो जाएंगे। इसमें पहले आप यहाँ क्लिक करेंगे, देन क्लेम्स पर क्लिक करेंगे। अब आप यहाँ क्लेम समरी में देख सकते हैं आपने टोटल कितना क्लेम किया है, कितना अप्रूव हुआ है, कितना रिजेक्ट हुआ है और कितना क्लेम पेंडिंग है। आप स्क्रॉल करके नीचे की तरफ आएंगे, यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन मिलेगा। अगर आपका कोई क्लेम पेंडिंग है तो आप यहाँ क्लिक करेंगे, जिससे सभी पेंडिंग क्लेम्स का डिटेल आपको यहाँ पर लिखा मिल जाएगा। इसी प्रकार सेटल्ड क्लेम देखने के लिए आप यहाँ पर क्लिक करेंगे और रिजेक्टेड क्लेम देखने के लिए आप यहाँ क्लिक करेंगे। दोस्तों, यहाँ पर हमको ये देखना है कि अब तक कितना पैसा हमारे पीएफ खाते से बैंक खाते में आया है और कब आया है, तो उसके लिए हम यहाँ सेटल्ड क्लेम पर क्लिक कर लेंगे। अब आपके सभी सेटल्ड क्लेम का डिटेल्स यहाँ पर खुल के आ जाएगा। इस डिटेल्स में आप देख सकते हैं कि आपके पीएफ खाता से कितना पैसा निकला है या ट्रांसफर हुआ है। यहाँ पर आपको क्लेम या ट्रैकिंग आईडी लिखा मिल जाएगा। जब आप पीएफ का पैसा निकालने या ट्रांसफर करने के लिए फॉर्म भरते हैं तो क्लेम या ट्रैकिंग आईडी जनरेट होता है, वही ट्रैकिंग आईडी यहाँ पर आपको लिखा मिलेगा। यहाँ पर आपको रिसिप्ट डेट लिखा मिलेगा, मतलब आपका पीएफ क्लेम फॉर्म जिस डेट को पीएफ ऑफिस में रिसीव होता है वही डेट यहाँ पर लिखा होता है। आप इसे दाएं से बाएं की तरफ खिसकाएंगे तो यहाँ पर मेंबर आईडी लिखा मिलेगा। जिस मेंबर आईडी यानी पीएफ खाता पर आपने क्लेम किया होगा वो मेंबर आईडी यहाँ पर लिखा मिलेगा। पीएफ का पैसा निकालने के लिए आपने जो फॉर्म भरा होगा वो फॉर्म नंबर यहाँ पर लिखा मिलेगा। क्लेम डिस्क्रिप्शन यहाँ पर लिखा मिलेगा। कितना पैसा आपके पीएफ अकाउंट से निकला है वो आपको यहाँ पर लिखा मिलेगा और जिस डेट को आपका क्लेम अप्रूव हुआ है वो डेट आपको यहाँ पर लिखा मिलेगा। मतलब इसी डेट के आसपास में आपके पीएफ खाता से आपके बैंक खाते में पैसा आया है। यहाँ पर मैं आपको बता दूं, अगर आपने किसी पुराने पीएफ खाता से नए पीएफ खाता में पैसा ट्रांसफर किया है तो यहाँ पर आपको फॉर्म टाइप में फॉर्म तेरह ट्रांसफर आउट लिखा मिलेगा और कितना पैसा पुराने पीएफ खाता से नए पीएफ खाते में ट्रांसफर हुआ है वो अमाउंट आपको यहाँ पर लिखा मिलेगा। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ इस वीडियो में दी गई जानकारी से आप अपने पीएफ खाता से निकाले हुए पैसे या ट्रांसफ़र किए गए पैसे की जानकारी प्राप्त कर पाएंगे। ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो एक लाइक करना। मिलते हैं अगली वीडियो में नई जानकारी के साथ। जय हिंद।